सा एक्सपीरियंस जो मैं आप सबसे शेयर करने जा रही हूँ। आप इस वक्त मेरे फ़ोन पे मेरा फ़ोन स्क्रीन देख सकते हो। ये मैंने आज इसलिए शेयर किया है क्योंकि ये हम सबके बच्चों के लिए बहुत यूज़फुल है। गूगल के कुछ फीचर्स हमारे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इसके नीचे, सर्च के नीचे आप एक और ऑप्शन देख रहे हो, सॉल्व होमवर्क। तो ये सॉल्व होमवर्क हमारे लिए बहुत यूज़फुल है। अगर हम अपने बच्चों की थोड़ी बहुत हेल्प करना चाहते हैं तो सॉल्व होमवर्क है। इसको अगर मैं प्रेस करती हूँ सॉल्व होमवर्क तो मेरा कैमरा ऑन हो जाता है, आप देख सकते हो। सो, अगर मैंने इस कैम कैमरे में आप देखो, जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन है फैक्टराइज, ये मैथ्स का मैंने, क्योंकि मेरी बेटी एट्थ क्लास में है तो मैंने उसकी बुक में से एग्जांपल लिया है। सो ये ब्रैकेट दिखा रहा है जो, सो इस ब्रैकेट के अंदर आपको क्वेश्चन को इंक्लूड करना है। देन आपने जैसे ही क्वेश्चन को इंक्लूड किया, नीचे कैमरे का जैसे हैट जैसी बनी हुई है जहाँ आप कैमरे को क्लिक करोगे, जैसे ही आपने इस कैमरे को क्लिक किया तो इस तरह से आपका नीचे जो है, जो लिखा है कि क्वेश्चन क्या है, फैक्टराइज, उसने क्या कैच किया है। जब मैं इसको स्क्रॉल अप करती हूँ, देखिए इसने ये कैप्चर कर लिया। अब मैं इसको इस नीचे वाले हिस्से को स्क्रॉल अप करती हूँ तो इसमें जो है मेरा पूरा सॉल्यूशन जो है इसमें आ जाता है। आप फर्स्ट वाला कोई भी आप ओपन कर सकते हैं तो ये जो क्वेश्चन है वो पूरा सॉल्व होके आएगा। How do you factor A square plus two two A B, देखिए आप आंसर आ गया ना इसका, तो ये आंसर इसका इन्होंने सॉल्व कर दिया है। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गूगल में, आपको जैसे अभी सर्च के नीचे सोलर होम सॉल्व होमवर्क था, उसी को आप इस तरह से स्लाइड करेंगे तो आप देखेंगे ट्रांसलेट टेक्स्ट। इस ट्रांसलेट टेक्स्ट को जब आप ऑन करते हो और जब आप इस जगह पे देखिए, मैंने यहाँ पर पहले क्या लिखा था, पहले मेरा था what is solar eclipse type, और उसको पूरा ये ट्रांसलेट करके दिखा रहा है सूर्य ग्रहण क्या है, सर्वनाम के प्रकार। तो इस तरह से आप इसको पढ़ सकते हो और उसके बाद इसका आंसर निकाल सकते हो। तो I hope ये आप लोगों के किसी ना किसी काम आएगा। किसी के जिनको पता है उनको तो चलो है ही पता, जिनको नहीं पता उनके थोड़े बहुत काम अपने बच्चों को पढ़ाने के ज़रूर आएगा।